देवरिया हत्याकांड जिसमें छे लोगों की हत्या हुई थी खूनी रंजिश में एक ही परिवार के पांच लोगों को मौत के घाट उटार दिया गया था लेकिन घटना को लेकर अब सियासी बारा भी हाई हो चुका है कई राजनितिक दलों के नेता योगी सरकार पर मामले में जहां एक तरफा कारवाई करने की बात कह रहे हैं तो कई नेता मामले में देरी से कारवाई करने का आरोप लगा रहे हैं वहीं अखिलेश यादब भी मामले को लेकर योगी सरकार पर जब कर हमलावर है देवरिया नरसंगहार को लेकर सभा प्रमुख अखिलेश यादव ने एक बार फिर योगी सरकार को घेरा है उन्होंने कहा है कि बीजेपी सबसे बड़ी जातिवादी पार्टी है देवरिया कांट को यादव बना ब्रामभण बनाये जा रहा है इस दोरान अखिलेश ने बीजेपी पर जाती दंगे करवाने का आरोप ही लगा दिया है इसी के साथ अखिलेश आदव ने घटना के लिए योगी सरकार को पूरी तरह से जिम्मिदार बताया उन्होंने कहा कि देवरिया की घटना पर बीजेपी सरकार को इतना अन्याय नहीं करना चाहिए कि जनता खुद सरकार के खिलाफ खड़ी हो जाए और विद्रोह करने लगे ऐसी घटनाओं पर राजनीद नहीं करने चाहिए अन्याय इतना नहीं करना चाहिए कि लोग सहन न कर सकें और लोग खुद खड़े हो जाएं सरकार के खिलाफ और यह अन्याय कहीं न कहीं सरकार के दबाब में यह अपराद हो रहा है यह अन्यायनी बचा अपराद हो रहा है और सुनने में आ रहा है कि भारती जनता पार्टी के लगातार निताओं की कोशिस है कि इससे राजनतिक लाव लिया जाएं राजनतिक लाव लेंगे अगर आप तो घटनाएं बढ़ेंगी कम नहीं होंगी इस तरह से अखलेश यादव ने बीजेपी सरकार पर मामले को लेकर एक के बाद एक वार किये लेकिन मामले में बीएसपी सुप्रीमो मायवती ने अभी तक चुपी साथ रखी है जिसको लेकर कई राजनितिक दल उन पर सवाल खड़े कर रहे हैं आपको बता दे कि 2 अक्टूबर 2023 को जमीनी विवाद में देवरिया में खूनी शंगर्ष हुआ था जिसमें पहले प्रेम चंद्रियादव के हत्या हुई थी जिसके बाद बदले के भावना से प्रेम चंद्रियादव के परजनों ने सत्त प्रकाश दुबे के परिवार की गोली मार कर हत्या कर दी थी